Hello everyone, easy physics by nk YouTube channel पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। नए सेशन में आज अपन ट्वेल्थ क्लास की बोर्ड परीक्षा के लिए फिजिक्स का पहले चैप्टर, पहले यूनिट का फर्स्ट टॉपिक आज अपन स्टार्ट करने जा रहे हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि ट्वेल्थ फिजिक्स में जो फर्स्ट यूनिट है उसका नाम है स्थिर वैद्युतिकी, और स्थिर वैद्युतिकी की यूनिट के बारे में अपन थोड़ा सा बाद में कंसल्ट करेंगे। पहले अपन फर्स्ट यूनिट में चलते हैं। फर्स्ट चैप्टर है जिसका विद्युत क्षेत्र। तो ये जो विद्युत क्षेत्र है, इस चैप्टर का जो पहला पॉइंट है उसके बारे में अपन चलना चाहेंगे। मैं आपको सीधे टॉपिक पे ले जाने से पहले आपसे दो चीज़ें पूछना चाहूँगा कि आप लोगों ने देखा है कि आ, सर्दी के दिनों में जब अपन अपनी ऊनी स्वेटर को अंधेरे कमरे में उतारते हैं तो उसमें स्पार्किंग की और चटचट की आवाज़ सुनाई देती है। इसी प्रकार से आप लोगों ने छोटी कक्षा में एक छोटा सा प्रयोग किया होगा कि आपकी जो ज्योमेट्री बॉक्स की जो स्केल है उसको आपने अपने रूखे बालों से रगड़ने के बाद में कागज़ के छोटे टुकड़ों को अपनी तरफ आकर्षित करवाया होगा। तो आपने कभी सोचा भी होगा कि ये दोनों घटनाएं किस वजह से घटित होती हैं। तो इन दोनों ही प्रसंगों के माध्यम से मैं आपको अपने इस टॉपिक पे ले जाना चाहूँगा कि वहाँ पर जो घटना घटित होती है उसका मुख्य कारण है वो विद्युत आवेश है। अब आप लोगों ने आवेश के बारे में बहुत सारी बातें सुनी होगी। आप लोगों को ये भी पता है कि आवेश कितने प्रकार के होते हैं। सर आवेश दो प्रकार के होते हैं, धनावेश और ऋण आवेश। बट बेसिकली अपने यहाँ पे जो आ, अपने को अच्छे नंबर प्राप्त करने के लिए पहली डेफिनेशन अपने पास आती है वो है कि विद्युत आवेश किसे कहते हैं। तो electric charge की डेफिनेशन अपने को लिखनी पड़ेगी। तो electric charge की जो डेफिनेशन है वो ये है। इससे पहले मैं आपको एक दो चीज़ें और बताना चाहूँगा। एक शब्द आएगा विद्युत क्षेत्र, जो कि अपने पहले चैप्टर का नाम है, और थोड़े दिनों के बाद में जब अपन पाँच छः चैप्टर पढ़ लेंगे तब अपने पास एक नया टॉपिक और आएगा जिसे अपन कहेंगे चुंबकीय क्षेत्र। तो इन दोनों टॉपिकों में अभी आपको केवल नाम याद करने हैं, इनके बारे में इनकी क्या कहानी है उनके बारे में अपन आगे जब अगले चैप्टर पढ़ेंगे तब अपने को क्लियर होगा। तो सबसे पहले है कि विद्युत आवेश क्या है। तो प्रत्येक पदार्थ के अंदर, चाहे वो चालक हो या कुचालक हो, प्रत्येक पदार्थ के अंदर पदार्थ का वह गुण, यानी पदार्थ के अंदर एक विशेष प्रकार की क्वालिटी होती है, वह गुण जिसके कारण वह विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र दोनों प्रभाव, विद्युत प्रभाव भी और चुंबकीय प्रभाव भी, विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र भी दर्शाता है। वह जो गुण है उस गुण को अपन क्या कहते हैं, आवेश कहते हैं। तो थ्योरी की वजह से अपने को एग्जाम के लिए जो डेफिनेशन लिखनी है वो अपने को ये लिखनी है। मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं कि आज के टॉपिक में अपन जो मटेरियल पढ़ेंगे, जो टॉपिक्स अपन पढ़ेंगे, वीडियो के अंत में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पुटअप करूंगा और उस क्वेश्चन का सही आंसर देने वाले पहले जो स्टूडेंट है उसको पेटीएम के माध्यम से कैश प्राइज भी मिलेगा। तो आप पूरे इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और पूरे टॉपिक को अच्छे से समझें। साथ साथ में आप अपने जो नोट्स हैं वो भी तैयार करते जाएं। तो मेरे हिसाब से आप लोगों को विद्युत आवेश की डेफिनेशन क्लियर हो गई होगी। इसके बाद में अपन बात करते हैं कि विद्युत आवेश कितने प्रकार के हैं। आप जानते हैं कि विद्युत आवेश दो प्रकार के होते हैं, धनावेश और ऋणावेश। यहाँ पे मुझे एक छोटा सा टॉपिक और डालना है कि ये जो चार्ज के दोनों नाम है वो किसने दिए थे, और इसके लिए एक वैज्ञानिक आया था जिसका नाम था बेंजामिन फ्रैंकलिन। तो ये नाम भी अपने को याद रखना चाहिए। इसके बाद में अपन बात करते हैं कि सर आवेश जो है वो पैदा कैसे होता है, उसको क्रिएट कैसे कर सकते हैं, वो आता कैसे है। तो किसी भी वस्तु को आवेशित करने की कुछ विधियां आपने सिलेबस में दे रखी हैं। यहाँ पे एक छोटा सा टॉपिक बाद में आएगा, अपन चर्चा करेंगे कि आवेश है वो तो एक संरक्षित राशि है, आवेश को उत्पन्न और नष्ट नहीं किया जा सकता, लेकिन अपन किसी वस्तु को आवेशित जरूर कर सकते हैं। तो वस्तु को आवेशित करने की तीन विधियां आपने सिलेबस में दी हुई हैं। तो छोटा सा प्रश्न अपने को यहाँ से पूछा जाता है, बट बेसिक कंसेप्ट अपने क्लियर होने बहुत ज़रूरी है। तो वस्तु को आवेशित करने की विधियां, जिसमें सबसे पहला टॉपिक है वो है घर्षण के द्वारा। तो यहाँ पे आपका वो जो आ, स्केल वाला और कागज़ के टुकड़े को जो आकर्षित करने वाला प्रैक्टिकल था वो यहाँ पे क्लियर बैठता है कि इसमें आपके पास दो वस्तुएं होंगी, दो चीज़ें होंगी, दोनों को अपन एक दूसरे के ऊपर रब करेंगे, रगड़ेंगे, तो होना क्या है कि दोनों ही वस्तुएं हैं वो परमाणुओं से मिलकर के बनी होती हैं। और आप लोगों ने स्ट्रक्चर ऑफ एटम में परमाणु की संरचना में पढ़ा है कि परमाणु के अंदर नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स रहते हैं, उसके चारों तरफ अलग-अलग कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं। तो क्या होगा कि जैसे जैसे आप इनको घर्षण करवाएंगे, एक पदार्थ के जो इलेक्ट्रॉन है वो वहाँ से दूसरे पदार्थ के ऊपर ट्रांसफ़र हो जाएंगे। और आप जानते हैं कि इलेक्ट्रॉनों के ऊपर तो नेगेटिव चार्ज होता है, तो इलेक्ट्रॉन है वो अपने साथ नेगेटिव चार्ज लेके जाएगा। जिस वस्तु के ऊपर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा चले जाएंगे वो नेगेटिव हो जाएगी, और जिस वस्तु के ऊपर से इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे तो उस वस्तु के ऊपर ऋण आवेश की कमी हो जाएगी, परिणाम स्वरूप उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो ये एक घर्षण की छोटी सी कहानी है, आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी, प्रैक्टिकल आप लोगों ने देखा है। वही टॉपिक आपका वहाँ लगता है जब आप ऊनी कपड़े को अपने बॉडी के ऊपर से उतारते हो तो वो जो ऊनी कपड़ा है वो आवेशित हो जाता है, और आवेशित होने की वजह से उसके अंदर स्पार्किंग क्रिएट होती है। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स हैं, वो एग्जाम्पल्स आप लोगों को परीक्षा के हिसाब से याद रखने चाहिए, क्योंकि परीक्षा में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि यदि इन दोनों पदार्थों को यदि आप रब करेंगे, रगड़ेंगे, तो कौन सा पॉजिटिव और कौन सा नेगेटिव हो जाएगा। तो यहाँ पे यदि आप ऊनी कपड़ा आपके पास जो है उसको आप प्लास्टिक से, रबड़ से, अंबर से और एबोनाइट से, अगर इन चारों चीज़ों से अगर आप इनको रगड़ते हैं, रब करते हैं, तो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा सिंबल बनाया जो आपको प्रदर्शित करता है कि ऊनी कपड़े के ऊपर से जो इलेक्ट्रॉन है वो इन चारों के ऊपर चले जाएंगे। परिणाम स्वरूप इलेक्ट्रॉन की इन पदार्थों के ऊपर अधिकता हो जाएगी, जिससे ये नेगेटिवली चार्ज हो जाएंगे, और ऊनी कपड़े के ऊपर इलेक्ट्रॉनों की कमी हो जाएगी, परिणाम स्वरूप उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। ठीक, एक एग्जाम्पल और है, बिल्ली की जो खाल है यानी बिल्ली की जो फर है, पंख हैं, उसकी जो रेशे हैं उनको यदि आप प्लास्टिक के से या फिर एबोनाइट से यदि रब करते हैं तो सिमिलरली बिल्ली की खाल है वो भी पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगी। अगेन एक एग्जांपल और दे रखा है, यदि कांच की जो छड़ है उसको आप यदि किसी भी रेशमी कपड़े के साथ रगड़ेंगे तो कांच की छड़ है वो धनावेशित और रेशमी कपड़ा है वो ऋणावेशित हो जाएगा। अब आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर कांच की छड़ है वही पॉजिटिव क्यों होती है, रेशमी कपड़ा है वही नेगेटिव क्यों होता है, रेशमी कपड़ा पॉजिटिव क्यों नहीं हो सकता? तो इसके पीछे रीज़न ये है कि इन पदार्थों की बनावट के अंदर इसके जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनके ऊपर नाभिक का किस प्रकार का अट्रैक्शन फोर्स लग रहा है। जिसके ऊपर इलेक्ट्रॉनों के ऊपर नाभिक का आकर्षण बल ज़्यादा होगा वो अपने इलेक्ट्रॉनों को बाहर नहीं जाने देगा। तो इनके कंपैरिजन के हिसाब से, पदार्थ की प्रकृति के हिसाब से इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफ़र होता है। बट वस्तु के घर्षण के द्वारा आवेशन की जो कहानी है वो ये क्लियर होती है। एक चीज़ यहाँ पे और है कि आप जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन जो होता है उसके अंदर भी कुछ ना कुछ द्रव्यमान होता है, जिसकी वैल्यू होती है, इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान की वैल्यू होती है nine point one into ten की पावर माइनस थर्टी वन के जी। तो हालांकि ये बहुत कम वैल्यू है, बहुत छोटी सी वैल्यू है, लेकिन फिर भी इलेक्ट्रॉन जब जाएगा तो अपने साथ द्रव्यमान भी लेकर के जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन जिस तरफ ज़्यादा हो जाएंगे उस वस्तु के पहले की अपेक्षा उस वस्तु के ऊपर अब द्रव्यमान क्या हो जाएगा, थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा। और जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा उसके ऊपर इलेक्ट्रॉनों की कमी हो रही है, परिणाम स्वरूप उसके ऊपर द्रव्यमान की भी कमी आएगी। तो यहाँ पे मैंने एक नोट डालने का प्रयास किया है, धनावेशित वस्तु के ऊपर इलेक्ट्रॉन है वो कम हो जाता है, द्रव्यमान है वो कम हो जाता है, और ऋणावेशित वस्तु है उसके ऊपर इलेक्ट्रॉनों की संख्या में वृद्धि होने की वजह से द्रव्यमान जो होता है वो भी आपका बढ़ जाता है। इसके बाद में एक मेथड और दे रखा है आवेशन का, चालन के द्वारा। आप लोगों ने देखा होगा, एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं कि मान लीजिए आपके पास एक गीला कपड़ा है और एक आपके पास सूखा कपड़ा है। तो ये जो गीला कपड़ा है उसको जब आप किसी सूखे कपड़े के साथ टच कराते हैं तो थोड़ी समय बाद में वो जो सूखा कपड़ा था उसके अंदर भी क्या हो जाती है, नमी आ जाती है, यानी गीले के कपड़े के ऊपर से थोड़ा सा पानी है वो सूखे कपड़े के ऊपर चला गया। इसी प्रकार से कि ये मान लीजिए मेरे पास एक छोटा सा मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ कि ये मान लीजिए मेरे पास कोई एक चालक पदार्थ है और मैंने इसको पॉजिटिवली चार्ज धनावेशित कर रखा है। अब यदि मैं, ये मेरे पास कोई दूसरा चालक पदार्थ है, हाँ यहाँ पे एक कंडीशन बहुत ज़रूरी है, दोनों वस्तुएं चालक होनी अति आवश्यक हैं, क्योंकि आवेश का जो स्थानांतरण है वो केवल चालक वस्तुओं में ही हो सकता है। तो ये जो चालन या स्पर्श के द्वारा मेथड आप लोगों ने लिया है, इसमें पहली कंडीशन ये है कि दोनों वस्तुएं चालक होनी बहुत ज़रूरी हैं। तो पहली आपकी जो चालक वस्तु है उसको आपने आवेशित कर रखा है, ये आपके पास कोई उदासीन वस्तु है। जब आप इन दोनों को एक दूसरे के संपर्क में ला करके सिर्फ टच करवाएंगे तो चाल आवेशित वस्तु के ऊपर के कुछ चार्ज जो है, चाहे वो धनावेश हो या फिर ऋणावेश हो, वो सेम का सेम चार्ज थोड़ा सा अल्प मात्रा में दूसरी वस्तु के ऊपर ट्रांसफर हो जाएगा। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ा फिनोमिना लगेगा, आप लोगों के दिमाग में क्वेश्चन भी आएगा कि सर क्या ये जो चार्ज है वो दोनों के ऊपर इक्वल इक्वल होगा, बराबर बराबर होगा, या फिर किसके ऊपर ज़्यादा और किसके ऊपर कम होगा। तो इसके पीछे एक बहुत बड़ी कहानी है, वो अपन चैप्टर नंबर जब तीन में चलेंगे तब आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। लेकिन अभी आप इतना समझिए कि आवेश का थोड़ा सा स्थानांतरण हो जाएगा।
तो इसमें अपन ने यहाँ पे थोड़ा सा एक नोट लिखा है, ये नोट आप लोगों को अपने नोट्स में लिख लेना चाहिए। किसी आवेशित चालक वस्तु को उदासीन चालक वस्तु के संपर्क में लाया जाता है तो आवेशन, आवेश का स्थानांतरण हो जाता है। कहाँ से? आवेशित वस्तु से उदासीन वस्तु के ऊपर। छोटा सा डेमो डायग्राम दिया गया है। ये एक आवेशित वस्तु है, ये एक उदासीन वस्तु है, अभी दोनों दूर दूर हैं। दूसरे डायग्राम के अंदर दोनों को एक दूसरे के कांटेक्ट में लाया गया है, तो जो आवेशित वस्तु थी उसके ऊपर जो चार्ज था वो अब चार्ज यहाँ से उदासीन वस्तु के ऊपर चला गया है। उदासीन वस्तु है वो भी चालक होनी जरूरी है। दोनों के ऊपर थोड़ा थोड़ा आवेश डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है और आप इन दोनों को अलग अलग कर लेते हैं, तो जो उदासीन वस्तु थी उसके ऊपर अब भी कुछ मात्रा में आवेश चला जाता है। यानी कि चालन के द्वारा, स्पर्श के द्वारा, कॉन्टैक्ट के द्वारा आप किसी उदासीन वस्तु को आवेशित कर सकते हैं। तो ये इसके अंदर एक छोटा सा टॉपिक दिया गया था। आवेश का बराबर स्थानांतरण होना आवश्यक नहीं है। आवेश है वो बराबर बराबर वैल्यू का होना जरूरी नहीं है। क्यों नहीं है, इसके लिए अपन आगे की क्लास में चलेंगे। इसके बाद आवेशन का एक तीसरा मेथड और दे रखा है जो कि इन तीनों मेथड में से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसे कहते हैं प्रेरण के द्वारा आवेशन। प्रेरण के द्वारा आवेशन का मतलब क्या है? यानी किसी दूसरी वस्तु के कांटेक्ट में आए बिना ही उससे प्रेरणा लेना। मान लीजिए कि आप किसी नेता से, मान लीजिए कि आप महात्मा गांधी से बहुत प्रभावित हैं, तो क्या आप महात्मा गांधी के संपर्क में आए? नहीं, लेकिन फिर भी आप उनके विचारों से बहुत ज़्यादा प्रभावित हैं। यानी किसी दूसरी वस्तु के संपर्क में, कांटेक्ट में आए बिना ही किसी उदासीन वस्तु को जब उसके नज़दीक लाया जाता है तो उस उदासीन वस्तु के ऊपर आवेश क्रिएट हो जाता है, आवेश पैदा हो जाता है। किस तरीके से आवेश क्रिएट होता है? यानी वो जो उदासीन वस्तु है वो आवेशित हो जाती है। तो इस विधि को अपन प्रेरण कहते हैं। यानी प्रेरण का मतलब है प्रेरणा लेकर के उदासीन वस्तु है वो आवेशित हो जाएगी, पर उसमें आप आवेशित वस्तु के संपर्क में नहीं लाएंगे। हाँ, आवेशित वस्तु का होना जरूरी है, क्योंकि जब तक नहीं होगी आवेशित वस्तु तब तक तो वो प्रेरणा किससे लेगी। तो इसका छोटा सा एक सेगमेंट अपन ने लिखा है कि जब आवेशित वस्तु को उदासीन वस्तु, और उदासीन वस्तु है वो चालक और कुचालक दोनों में से कुछ भी हो सकती है। यहाँ पे ये कंपलसरी नहीं है कि जो उदासीन वस्तु है वो चालक भी हो, वो कुचालक भी हो सकती है, के समीप लाया जाता है, दोनों को एक दूसरे के नज़दीक लाया जाता है, और उदासीन जो वस्तु है उसके ऊपर विपरीत आवेश से आवेश प्रेरित हो जाता है। जो उदासीन वस्तु है उसके ऊपर विपरीत प्रकृति का आवेश क्रिएट हो जाएगा। कैसे होगा उसको अपन समझेंगे। तो ये जो मेथड है, ये जो विधि है, उसे प्रेरण के द्वारा आवेशन कहते हैं। यानी आपके पास एक आवेशित वस्तु है, दूसरी आपके पास एक उदासीन वस्तु है, दोनों को आप कांटेक्ट में लाए बिना थोड़े नज़दीक लेकर के आएंगे तो उस उदासीन वस्तु के ऊपर आवेश प्रेरित हो जाता है, बिना छुए, बिना स्पर्श करवाए। इस विधि को प्रेरण के द्वारा आवेशन कहा जाता है। हालांकि मैं आप लोगों से एक बात और कहना चाहूँगा कि ये जो नोट्स हैं वो आप केवल लिखें, इनको अच्छे से समझें और खाली समय में इनको रिवाइज करें। परीक्षा में आप सेम शब्दों का प्रयोग ना करें। सेम शब्दों को प्रयोग करोगे तो आपको मार्क्स की स्थिति थोड़ी कमज़ोर हो जाती है। तो ये मेरे पास एक आवेशित वस्तु है, ये मेरे पास एक उदासीन वस्तु है। दोनों को जब मैं दोनों को एक दूसरे के नज़दीक लेकर के आता हूँ तो ये जो उदासीन वस्तु है उसके ऊपर इस आवेशित वस्तु के प्रेरण के प्रभाव से अंदर की तरफ थोड़ा सा नेगेटिव चार्ज क्रिएट हो जाता है। हालांकि ये तो उदासीन थी, तो इसमें जितना नेगेटिव चार्ज आएगा उतना का उतना पॉजिटिव चार्ज भी आएगा, क्योंकि टोटल चार्ज तो इसका क्या रहना चाहिए, जीरो रहना चाहिए, क्योंकि इसने किसी दूसरी वस्तु को संपर्क तो करवाया ही नहीं है, इसने ना तो आवेश लिया है ना आवेश दिया है, तो इसके अंदर का टोटल चार्ज क्या रहना चाहिए, जीरो रहना चाहिए। अब आप क्या करते हो कि इस उदासीन वस्तु का ये जो दूसरा सिरा है उसको आप ग्राउंडेड कर देते हो, भू संपर्कित कर देते हो, अर्थिंग कर देते हो। तो इसकी वजह से क्या होगा कि ये जो पॉजिटिव चार्ज है वो इसके ग्राउंड में, पृथ्वी में चला जाएगा, और ये जो वस्तु जो उदासीन थी उसके ऊपर इस आवेशित वस्तु के विपरीत प्रकृति का आवेश है वो क्रिएट हो जाएगा। आवेश का स्थानांतरण है वो केवल इलेक्ट्रॉन के रूप में ही होता है, ये बात आपको विशेष रूप से याद रखनी है। तो किसी वस्तु के आवेशन की ये तीन विधियां दी गई थी। अब एक छोटा सा प्रैक्टिकल इंस्ट्रूमेंट आपके सिलेबस में आता है, विद्युतदर्शी, जिसे अपन इलेक्ट्रोस्कोप कहते हैं। बेसिकली इसके अंदर से बहुत छोटा सा प्रश्न पूछा जाता है कि ये इलेक्ट्रोस्कोप काम क्या करता है। तो ये जो इलेक्ट्रोस्कोप है वो केवल ये बताता है कि कोई वस्तु आवेशित है या नहीं है। तो आवेश की उपस्थिति की जानकारी प्राप्त करने में ये इलेक्ट्रोस्कोप है वो काम में आता है। इसकी बनावट के बारे में बात करते हैं, बुक्स में आपको सब कुछ अच्छे से लिखा हुआ मिल जाएगा, आप केवल समझ लें। एक कांच की बोतल ली गई है, इसके अंदर एक लोहे की या किसी चालक पदार्थ की कील लगाई गई है। कील को और बोतल को रबड़ के द्वारा, कॉर्क के द्वारा यहाँ पे ब्लॉक कर दिया जाता है, कॉर्क के द्वारा। और ये जो कील है, इस कील के नीचे दो अलग-अलग ब्लेड्स आपको पत्तियां दिखाई देंगी। ये दोनों पत्तियां बहुत हल्की हैं और ये स्वर्ण पत्र हैं, सोने के बने हुए पत्र हैं। इस कील के ऊपर, टॉप के ऊपर एक कील बनी हुई है, एक वृत्ताकार स्थिति बनी हुई है, यानी अभी तक इसके ऊपर कोई भी चार्ज नहीं है, टोटल चार्ज इसका जीरो है। यदि आप किसी दूसरी छड़ को, वो छड़ पॉजिटिव है, नेगेटिव है या उदासीन है आपको पता नहीं है, लेकिन उस छड़ को जब आप इस कील से संपर्क करवाते हैं तो आप जानते हैं कि संपर्क विधि के द्वारा, चालन के द्वारा इसका जो आवेश, अगर ये आवेशित है तो आवेशित है तो इसका आवेश इसके ऊपर स्थानांतरित हो जाएगा। ये आवेश आगे चल करके दोनों सोने की पत्तियों पे जाएगा। हालांकि दोनों की सोने की पत्तियों के ऊपर समान प्रकृति का चार्ज जा रहा है, तो ये दोनों पत्तियां एक दूसरे से प्रतिकर्षित हो जाएंगी और ये धीरे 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 इनके बीच की जो दूरी है वो बढ़ती जाएगी। और अगर आप इनके बीच की दूरियां नहीं, इनके ऊपर किसी प्रकार का आवेश नहीं है, तो ये जो दोनों पत्तियाँ हैं वो एक दूसरे से चिपकी रहती हैं। तो ये जो छड़ है इसके आवेशित होने या नहीं होने की जानकारी प्राप्त करने के लिए एक प्रैक्टिकल इंस्ट्रूमेंट दिया गया है जिसे विद्युतदर्शी कहते हैं। इसके बाद में अपने इस चैप्टर का पहला टॉपिक यानी इंपॉर्टेंट टॉपिकों की अगर अपन बात करें तो आता है आवेश का मात्रक।
जो भी भौतिक राशियां हैं जिन्हें नापा या तोला जा सकता है उसका मात्रक भी होगा, बिना मात्रक के उसकी कोई महत्ता नहीं रहती है। तो उसी कड़ी में आवेश है, उसका भी एक मात्रक है। ऐसा ही मात्रक जो है वो कुलाम होता है। और आप जानते हैं कि मात्रकों की अनेक पद्धतियां हैं, तो उसमें आपको सीजीएस पद्धति का मात्रक भी याद रखना चाहिए। सीजीएस पद्धति का जो मात्रक है उसे अपन स्टेट कुलाम, इलेक्ट्रोस्टेट यूनिट भी कहते हैं, या फिर जिसने आवेश का नामकरण किया था उसके नाम के आधार पर इसे फ्रैंकलिन नाम भी दिया गया है। तो सीजीएस पद्धति को इलेक्ट्रोस्टेट यूनिट भी कह सकते हैं और फ्रैंकलिन भी कह सकते हैं। ऐसा ही मात्रक इसका कुलाम है। हाँ, ऐसा ही मात्रक कुलाम और फ्रैंकलिन के अंदर जो रिलेशन है वो यहाँ से समझा जा सकता है कि एक कुलाम है वो तीन इंटू दस की पावर नाइन इलेक्ट्रोस्टेट यूनिट के बराबर होता है। ये वैल्यू आप लोगों को याद रखनी चाहिए। इसके बाद में है आवेश का एक सबसे बड़ा मात्रक, यानी आवेश की ज़्यादा वैल्यू भी हो सकती है, तो आवेश का एक बड़ा मात्रक भी दिया गया है। जैसे द्रव्यमान को नापने के लिए आप लोगों ने पहले ग्राम दिया, फिर किलोग्राम दिया, फिर क्विंटल दिया, और ज़्यादा द्रव्यमान है तो उसको आप टन के रूप में मापते हो। तो इसी कड़ी में आवेश को भी बड़ा मात्रक दे रखा है, सबसे बड़ा मात्रक है उसे फैराडे कहते हैं। ध्यान दें, जब आप चैप्टर नंबर चार में जाएंगे तो यहाँ पे एक शब्द और आएगा, फैरड। ये फैरड नहीं है, ये फैराडे है। तो आवेश का जो सबसे बड़ा मात्रक है वो फैराडे होता है और बहुत बड़ा मात्रक है, इसका मतलब कुलाम की बहुत सारी वैल्यू आएगी। तो एक फैराडे के अंदर छियानवे हज़ार पाँच सौ कुलाम वैल्यू होती है। तो ये बात भी आप लोगों को अच्छे तरीके से याद रखनी चाहिए। इसके बाद में आप लोगों ने इलेवंथ क्लास में पढ़ा होगा कि जब वैल्यू बहुत छोटी होती है तो उसको एक अलग से सिंबल के द्वारा दर्शाया जाता है। तो दस की पावर माइनस छः को अपन माइक्रो कहते हैं, दस की पावर माइनस नौ को नैनो कहते हैं, दस की पावर माइनस ट्वेल्व को पीको कहते हैं। जनरली ये जो माइक्रो शब्द है वो आप लोगों को कई जगह, कई न्यूमेरिकल में, हर टॉपिक में आपको काम में आएगा, तो इसको आपको विशेष रूप से याद रखना है। माइक्रो को हटाने के लिए आप वहाँ पे दस की पावर माइनस छः लगाएंगे। तो ये अपना आवेश के मात्रक का एक छोटा सा टॉपिक है, इनको आप नोट्स के अंदर अच्छे तरीके से लिख लें। अब इसी आवेश के टॉपिक से जुड़ा हुआ इसका एक छोटा सा और टॉपिक है, इंपॉर्टेंट है, जनरली इसके अंदर से भी परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। बहुत ईजी है, बार बार आप इनको पढ़ेंगे, जब आप लास्ट चैप्टर में जाएंगे तब तक ये आपकी टिप्स के ऊपर, उंगलियों के ऊपर हो जाएंगे। मैं आपसे बस एक ही अनुरोध करना चाहूँगा कि आप इन नोट्स को लिखें, लिख लिख करके याद करें, बार बार पढ़ें, कम पढ़ें लेकिन बार बार पढ़ें। मैं आपको इतना विश्वास दिलाता हूं कि अपने नोट्स में से आपके बोर्ड परीक्षा के छप्पन नंबर में से आपको बिल्कुल छप्पन नंबर का मटेरियल है वो परीक्षा में मिलेगा। आपको आधे नंबर का भी कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो अपने नोट्स के अंदर से उपलब्ध परीक्षा में नहीं हो, कंप्लीटली अपने सिलेबस में से, अपने नोट्स में से ही आएगा। तो आप प्लीज़ इनको कंटिन्यू करें, एक एक करके अपन आगे कंटिन्यू करेंगे। आज का अपना टॉपिक होने के बाद में कल अपन इसके आगे वाला टॉपिक करेंगे। तो आप लोगों ने अभी अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ, अपने सहपाठियों के साथ शेयर कीजिए।
अगर आप लोग एक शिक्षक हैं तो प्लीज़ आपके स्कूल के जो बच्चे हैं उनके साथ आप इसे शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसका उपयोग कर सकें। आवेश के गुणधर्म। तो आवेश के गुणधर्मों में सबसे पहली बात है कि आवेश है वो एक अदिश राशि है। कक्षा 11 में अपन ने सदिश और अदिश के बारे में पढ़ा था, तो आवेश एक अदिश राशि है। और आप लोग जानते हैं कि अदिश राशियां हैं उनको जोड़ने के लिए केवल बीजगणितीय योग यानी प्लस और माइनस के सिंपल योग से उनको जोड़ा जा सकता है। तो इसके लिए एक दूसरा इसका गुणधर्म है, इसकी विशेषता है कि ये योज्यता के नियम के लिए बीजगणितीय योग नियम का पालन करता है, यानी इसको एल्जेब्रिक सम के द्वारा इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। फॉर एन एग्जाम्पल, मैं आप लोगों से एक छोटा सा यहाँ पे क्वेश्चन क्रिएट करता हूँ कि ये मान लीजिए मेरे पास कोई एक निकाय है, कोई वस्तु है, इस वस्तु को मैंने प्लस पाँच कुलाम का चार्ज दिया, माइनस वन कुलाम का चार्ज दिया, प्लस टू कुलाम का चार्ज दिया। आप मुझे बता सकते हैं कि इस पूरे निकाय के ऊपर टोटल चार्ज कितना है? आई थिंक आप लोगों ने इसकी कैलकुलेशन कर ली होगी कि सर प्लस पाँच है और प्लस दो है, तो ये तो प्लस का सात कुलाम हो गया और माइनस का वन कुलाम इसमें से निकल जाएगा, तो छः कुलाम चार्ज इसके ऊपर पॉजिटिव रहेगा। सेम चीज़ मैंने यहाँ पे बताने का प्रयास किया है। तो इसके लिए जो आप लोगों ने कैलकुलेशन करी है वही योज्यता का नियम है या बीजगणितीय योग नियम है। तीसरी इसकी विशेषता है कि आवेश है वो संरक्षित रहता है। विद्युत आवेश है वो संरक्षण के नियम का पालन करता है, यानी कि आवेश को ना तो उत्पन्न किया जा सकता और ना ही नष्ट किया जा सकता। आवेश को केवल एक वस्तु से दूसरी वस्तु के ऊपर ट्रांसफर किया जा सकता है। फॉर एन एग्जाम्पल, मान लीजिए मैं एक छोटा सा क्वेश्चन लेता हूं कि ये मान लीजिए मेरे पास एक वस्तु है, इसके ऊपर प्लस का दस कुलाम चार्ज है और ये उदासीन है। तो अभी ये दोनों निकाय हैं, इनका टोटल चार्ज कितना हुआ? इसका दस कुलाम है और इसका जीरो है, तो सर दोनों को मिला करके तो दस कुलाम चार्ज हुआ। चलो ठीक है, यदि मैं इन दोनों को, ये मान लीजिए चालक हैं और दोनों को एक दूसरे कॉन्टैक्ट में लाता हूँ, इसके ऊपर छः कुलाम का चार्ज रह जाता है और इसके ऊपर चार कुलाम का चार्ज आ जाता है। तो अब इन दोनों का चार्ज जोड़ेंगे तो कितना होगा सर? अब भी छः और चार दस कुलाम का चार्ज होगा। यानी घटना के घटित होने से पहले, दोनों के कॉन्टैक्ट में लाने से पहले का टोटल चार्ज और बाद का जो टोटल चार्ज है वो इक्वल है। यानी अपन ये कह सकते हैं कि आवेश है वो हमेशा संरक्षित रहता है। तो इसके लिए मैंने जो नोट लिखने का प्रयास किया है उसको आपको थोड़ा सा समझना है, अपनी कॉपी में लिखना है कि आवेश को ना तो उत्पन्न किया जा सकता और ना ही नष्ट किया जा सकता, आवेश को केवल स्थानांतरित किया जा सकता है। ये दो लाइनें लिखेंगे तो आपके आवेश के संरक्षण नियम का जो टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाएगा। बट एक एग्जाम्पल के द्वारा आपने इसको समझा भी देते हैं कि प्रत्येक परमाणु का कुल आवेश हमेशा शून्य रहता है। जितने भी अपने परमाणु हैं, मॉलिक्यूल्स हैं, उनका जो टोटल चार्ज है, जब तक उनको किसी प्रकार की घटना घटित नहीं करवाई जाए, टोटल चार्ज जीरो रहता है, यानी वो हमेशा उदासीन रहते हैं। यदि इसमें से मैं पांच इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल लेता हूं तो परमाणु के ऊपर पांच इलेक्ट्रॉनों के आवेश के बराबर इलेक्ट्रॉनों की कमी हो गई ना, तो इलेक्ट्रॉनों की कमी होने से इसके ऊपर प्रोटॉनों का प्रभाव ज़्यादा हो गया, यानी पांच इलेक्ट्रॉनों के आवेश के बराबर उसके ऊपर धनावेश आ जाएगा। तो पहले परमाणु क्या था? उदासीन था। टोटल चार्ज कितना था? जीरो था। और अब आपने यदि पांच इलेक्ट्रॉन निकाल दिए, निकाल करके बाहर आप किसी दूसरे निकाय के ऊपर ले गए और उस परमाणु के ऊपर पांच प्रोटॉनों के आवेश के बराबर चार्ज आ गया, तो दोनों के ऊपर एक प्लस और एक नेगेटिव हो गया ना, तो दोनों को जब अपन ऐड करेंगे तो टोटल चार्ज अब भी कितना है? जीरो है। तो इस प्रकार से अपन कह सकते हैं कि आवेश है वो संरक्षित है। सबसे इंपॉर्टेंट आवेश की जो प्रॉपर्टीज हैं उसमें जो आपका नियम आता है वो है आवेश का क्वांटीकरण। आवेश का क्वांटीकरण बहुत इंपॉर्टेंट रूल है। इसको समझाने के लिए मैं आपके सामने एक छोटा सा एग्जाम्पल रखता हूं कि मान लीजिए आपके पास दस रुपए के नोटों की गड्डी है, तो आप किसी दूसरे व्यक्ति को उधार कितने पैसे दे सकते हैं? आप दस रुपये दे सकते हैं, आप बीस रुपये दे सकते हैं, क्या आप उसे पंद्रह रुपये दे सकते हैं? सर पंद्रह रुपये तो नहीं दे सकते, तो क्या बाईस रुपये दे सकते हैं? नहीं सर, बाईस रुपये भी नहीं दे सकते। यानी आप उसे दस रुपये के नोट के गुणनफल के रूप में ही अमाउंट दे सकते हैं। बात समझ में आ रही है? चलो एक एग्जाम्पल और लेते हैं। मान लीजिए आपके पास एक पानी का आधा भरा हुआ गिलास है। उस पानी के आधे भरे हुए गिलास में अगर मैं ये कहूँ कि पानी के जो अणु हैं उनकी संख्या कितनी है, आप देख करके बताएं, तो शायद आप देख करके नहीं बता सकते, गिन के नहीं बता सकते, आप उनको काउंट करके नहीं बता सकते, क्योंकि पानी उसमें सतत रूप से भरा हुआ है। और यदि मैं आपसे ये कहूँ कि एक छोटे गिलास में जो आधा भरा हुआ है मूंगफली के दानों से, और अगर मैं आपसे ये कहूँ कि इसमें मूंगफली के दाने कितने हैं, तो आप इजीली उनको काउंट कर सकते हैं। तो मेरे कहने का मतलब है कि आवेश है वो पैकेट के रूप में होता है, क्वांटा के रूप में होता है, वो कंटिन्यूअस नहीं होता है, वो लिक्विड की तरह नहीं होता है, वो दानों के रूप में, पैकेट के रूप में होता है। अभी आप लोगों ने बात करी है कि आवेश का स्थानांतरण किसके द्वारा होता है? इलेक्ट्रॉन्स के द्वारा होता है। तो जितने इलेक्ट्रॉन की ट्रांसफर होगा उतना ही चार्ज उसके ऊपर से स्थानांतरित हो जाएगा। तो वो जो क्वांटा है, वो जो पैकेट है, वो कौन हो गया? इलेक्ट्रॉन हो गया। यानी आप या तो एक इलेक्ट्रॉन की कमी कर सकते हो, या दो इलेक्ट्रॉन की कमी कर सकते हो, या तीन इलेक्ट्रॉन की कमी कर सकते हो। इलेक्ट्रॉन को तोड़ा नहीं जा सकता, यानी इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर ही आवेश का स्थानांतरण होगा। तो इसके अंदर मेरे हिसाब से आप लोग टॉपिक समझ गए होंगे। आवेश का क्वांटीकरण यानी आवेश का स्थानांतरण केवल इलेक्ट्रॉन के रूप में ही होता है, अर्थात इलेक्ट्रॉन के आवेश के पूर्ण गुणज के तुल्य, एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन पूर्ण गुणज के तुल्य ही आवेश का स्थानांतरण संभव है। फिर अपन इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करने का प्रयास करते हैं कि एक इलेक्ट्रॉन का आवेश कितना होता है? सर एक पॉइंट छः इंटू दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम होता है। ठीक है, यदि मैंने एक इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर किया तो कितना चार्ज हो जाएगा? एक पॉइंट छः दस की पावर माइनस उन्नीस। अगर दो किया तो सर इसको अपन दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये तो थ्री पॉइंट टू दस की पावर माइनस नाइनटीन हो गया। तीन इलेक्ट्रॉन गए तो सर इतना हो गया। अच्छा, क्या इनके बीच का कोई आवेश देना या लेना पॉसिबल है?
सर इलेक्ट्रॉन को तोड़ा तो नहीं जा सकता, तोड़ा नहीं जा सकता तो फिर इसके बीच में जो चार्ज होगा वो चार्ज देना भी संभव नहीं है। तो टोटल चार्ज की जो वैल्यू होगी, कुल आवेश की वैल्यू कितनी हो सकती है, इलेक्ट्रॉन के एक इलेक्ट्रॉन के आवेश की वैल्यू इनटू कितने इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफर आपने किया है उसकी संख्या। तो Q is equals to N E, ये जो वैल्यू है Q is equals to N E, ये इसका इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। तो यहाँ पे अपन ने लिखा है Q है वो टोटल चार्ज है, N है वो इलेक्ट्रॉनों की पूर्ण संख्या है और E है वो एक इलेक्ट्रॉन का आवेश है। तो इस फॉर्मूले का कई जगह उपयोग होता है। इसके बीच में किसी भी मान के आवेश का स्थानांतरण संभव नहीं है। उसी प्रकार से जिस प्रकार से दस रुपए के नोट होने के बावजूद आप सत्रह रुपये नहीं दे सकते, सत्ताईस रुपये, पच्चीस रुपये नहीं दे सकते। पूर्ण गुणज किसका, एक इलेक्ट्रॉन का। ठीक है, अगर इसमें भी आपको कोई क्यूरी है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अब इसी टॉपिक से रिलेटेड कुछ एग्जाम्पल हैं जो अपने पाठ्य पुस्तक में दे रखे हैं, अपन उनको समझने का प्रयास करते हैं। एग्जाम्पल नंबर 1.1 है, वो कहता है कि आपके पास कोई ये गोला है, उस गोले को आपने एक कूलाम के आवेश से आवेशित करना है, एक कूलाम के आवेश से, और वो भी क्या करना है, धनावेशित करना है। जैसे ये धनावेशित शब्द आता है, आपका दिमाग ये कहना चाहिए कि सर इसके ऊपर से इलेक्ट्रॉनों को बाहर निकाला गया है। ये बात ऑटो अंडरस्टूड है, फटाक से आपके दिमाग में आनी चाहिए। तो एक कूलाम के आवेश से आवेशित करने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन निकालने पड़ेंगे, धनावेशित करना है तो इलेक्ट्रॉनों को बाहर ले जाना पड़ेगा, कितने इलेक्ट्रॉन ले जाने पड़ेंगे। अब ये मत कहना कि सर एक कूलाम आवेश है तो एक इलेक्ट्रॉन, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर एक कूलाम आवेश नहीं होता है, इतना सा। इसके बाद में इसमें एक छोटा सा नोट डालने का प्रयास मैंने किया है कि गोले के द्रव्यमान के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा। जब आप उसे इतने धनावेश से आवेशित करेंगे तो उसके द्रव्यमान के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा। धनावेश से आवेशित करने का मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉनों को बाहर निकालना, और इलेक्ट्रॉन जब बाहर जाएगा तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ द्रव्यमान तो अपने साथ लेकर के जाएगा, यानी गोले के द्रव्यमान में फाइनली कमी आएगी। कितनी कमी आएगी वो अपन आगे पढ़ते हैं। तो अभी अपने पास जो फॉर्मूला अपन ने पिछले पेज पे लिखा था, Q is equals to N E, Q क्या है, टोटल चार्ज। टोटल चार्ज कितना दे रखा है, वन कूलम, तो Q की वैल्यू आ गई आपके पास one coulomb. E is the charge of electron, that is equals to one point six into ten raise to minus nineteen coulomb. ठीक है, एन की वैल्यू अपने को फाइंड आउट करनी है, निकालनी है, तो Q is equals to N के फॉर्मूले में रखेंगे। पहले फॉर्मूले को सॉल्व कर लेते हैं। तो N is equals to Q upon E, Q की वैल्यू आपको वन दे रखी है, E की वैल्यू आपको गिव पता है, दोनों को अपन रख करके सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है, हालांकि मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि एक कूलाम आवेश है वो कितने इलेक्ट्रॉनों में होता है, तो इसकी जो रीडिंग है, इसकी जो वैल्यू है आप लोगों को याद हो जानी चाहिए।
Six point two five into ten की पावर अट्ठारह इलेक्ट्रॉन, इतने सारे इलेक्ट्रॉन, दस की पावर अट्ठारह इलेक्ट्रॉन, इतने सारे इलेक्ट्रॉन जब मिलेंगे तो मात्र एक कूलाम का चार्ज बन पाएगा। यहाँ पे जो इसके सॉल्यूशन की बात कर रहे हैं तो दस की पावर माइनस उन्नीस है, इसको आप ऊपर ले जाओगे तो प्लस उन्नीस हो जाएगा, और ये जो पॉइंट हटाओगे तो ऊपर दस बन जाएगा। लेकिन सर दस में तो सोलह का भाग लगना मुश्किल है, तो मैंने क्या किया कि यहाँ पे जो दस की पावर उन्नीस थी उसको एक पावर कम करके और एक जीरो यहाँ लगा दिया, तो यानी मेरे पास वैल्यू कितनी हो गई, hundred upon sixteen into ten की पावर एटीन। अब हंड्रेड में सोलह का भाग बहुत ईजिली चला जाता है, तो six point two five into दस की पावर अट्ठारह इलेक्ट्रॉन है, इतने इलेक्ट्रॉन उसके ऊपर से बाहर निकालने पड़ेंगे। ठीक है, अब आप लोगों के दूसरा पार्ट था कि गोले के द्रव्यमान पे क्या प्रभाव पड़ेगा, इतना तो आप लोगों को पता चल गया कि द्रव्यमान में कमी आएगी, इसके लिए मैंने यहाँ पे एक लाइन लिखी है। बट कितनी कमी आएगी, एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान अपन जानते हैं कितना, नौ पॉइंट एक इंटू दस की पावर माइनस इकतीस किलोग्राम। एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान अपन जानते हैं तो दो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना हो जाएगा, दो से गुणा कर दो, पाँच का कितना हो जाएगा, पाँच से गुणा कर दो, और कितने इलेक्ट्रॉन निकाले आपने, इतने इलेक्ट्रॉन निकाले, तो इतने से गुणा कर दो भाई। तो ये इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, ये एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है, दोनों को जब अपन मल्टीप्लाई करेंगे, M total mass is equals to N number of electron, M E mass of electron, तो इनको जब अपन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे तो अपने पास जो वैल्यू आएगी इतने किलोग्राम की क्या आ जाएगी, कमी आ जाएगी। और यदि यही क्वेश्चन दूसरे तरीके से आता कि यदि एक कूलाम से ऋणावेशित करना है, तो ऋणावेशित करने का मतलब उसके ऊपर एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन डालने पड़ेंगे, और एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन यदि आप उसके ऊपर लेकर के आओगे तो आप इलेक्ट्रॉन है वो द्रव्यमान लेके आएगा, यानी उस गोले के द्रव्यमान में फाइनली क्या हो जाएगी, वृद्धि हो जाएगी। तो ये आपका एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट है। अगर आप लोगों को ये पहला एग्जाम्पल और उसके साथ डाला गया नोट अगर आपको लोगों को क्लियर हो गया तो आई होप आपको एग्जाम्पल नंबर 1.2 है वो भी क्लियर हो जाएगा। आप प्लीज़ स्क्रीन को पॉज कीजिए और ये जो सॉल्यूशन है इसको आप खुद से करने का प्रयास कीजिए। खुद से अगर हो पाएगा वेरी गुड, अगर नहीं होता है तो आप इस नोट की हेल्प ले सकते हैं, आप इसको समझें। उसके बावजूद भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। ये एग्जाम्पल नंबर आपका 1.2 है। अच्छे तरीके से मैंने इसको ईजी मेथड से सॉल्व करने का प्रयास किया है। अपना टॉपिक चल रहा था आवेश के गुणधर्म, तो चौथा अपना टॉपिक हो गया था जिसमें अपन ने आवेश के क्वांटीकरण की बात करी थी। इसका फाइनल लास्ट एक प्रॉपर्टी और है, आवेश की निश्चरता। परीक्षा में कई बार इस चीज़ को सीधे नाम से पूछा जाता है कि आवेश की निश्चरता से आप क्या समझते हैं। निश्चरता, निश्चरता का मतलब है अनडिपेंडेंट, दूसरी चीज के ऊपर निर्भर नहीं होना, दूसरी वस्तु के एक भौतिक राशि के बदलने पर दूसरी भौतिक राशि का नहीं बदलना। और यहाँ पे अपन किसकी बात कर रहे हैं, आवेश की बात कर रहे हैं, यानी कि वस्तु का आवेश जो है, आवेशित वस्तु का जो आवेश है वो एक ऐसी भौतिक राशि और भी है जिसके ऊपर निर्भर नहीं करता, और वो है वस्तु का वेग। यानी कि मान लीजिए ये पेन है, इसको मैंने 10 कूलाम से पॉजिटिव चार्ज कर दिया, अभी ये रुका हुआ है तो इसके ऊपर टोटल चार्ज कितना है सर? 10 कूलाम है। और अगर मैं इसको गति करवाना शुरू कर दूं, इसको गतिवान करवा दूं, इसको चलना शुरू कर दूं, तो जब ये चलने लग जाएगा तब भी इसका जो आवेश है वो 10 कूलाम ही रहेगा। यानी कि वस्तु के आवेश पर वस्तु के स्थिर होने का या वस्तु के गतिमान होने का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो सर ये तो बहुत सिंपल सी बात है, इसमें इतना बड़ा लिखा, बड़ा चढ़ा के लिखने की क्या जरूरत है? नहीं, एक ऐसी भौतिक राशि और है, इस वस्तु का जो द्रव्यमान, मान लीजिए ये 20 ग्राम का पेन है, अभी जब ये रुका हुआ है, जब ये चलने लगेगा, ये गति करने लगेगा, तो इसके द्रव्यमान में परिवर्तन हो जाएगा। हाँ, रियल में परिवर्तन हो जाएगा। इसके लिए बीएससी की क्लासों में एक न्यूटन का नियम दिया गया है जिसे विशिष्ट आपेक्षिकता नियम कहते हैं, और उसका एक फॉर्मूला दिया गया है, वो भी मैंने यहाँ पे लिखा है। इस फॉर्मूले को आप लोग समझना, मैं आप लोगों को इतना हिंट देना चाहूँगा कि इस वस्तु का द्रव्यमान जितना रुका हुआ है, जब ये वस्तु गति करने लगेगी तो इसका द्रव्यमान बढ़ जाएगा। कितना बढ़ जाएगा उसके लिए यहाँ पे एक फॉर्मूला दिया गया है। आप इसको कितने वेग से फेंक सकते हो? आप इसको मैक्सिमम 20 मीटर, 100 मीटर, 1000 मीटर प्रति सेकंड के वेग से फेंक सकते हो, लेकिन स्पीड ऑफ लाइट कितनी है? स्पीड ऑफ लाइट होती है तीन गुणा दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड, यानी प्रकाश के वेग की अपेक्षा इस पेन का वेग क्या है? नेग्लिजिबल है। इसलिए आप इसको कितने भी वेग से फेंकें आप इसे स्थिर मानेंगे। यदि आप इस पेन को प्रकाश के वेग के लगभग वेग से फेंक दें, यानी जो v है वो अप्रोक्सीमेट इक्वल्स टू c हो जाए, तो आप इसको कैलकुलेट करके फॉर्मूले को देखना, इस पेन का जो वेग द्रव्यमान है वो अनंत हो जाएगा। यानी कि वस्तु का द्रव्यमान वस्तु के वेग पर निर्भर करता है, परंतु किसी आवेशित वस्तु के आवेश का मान उसके वेग पर निर्भर नहीं करता है। यही निश्चरता का नियम है। आवेश के टॉपिक में फाइनली अपने पास केवल एक लास्ट एग्जाम्पल दे रखा है, एग्जाम्पल नंबर 1.3। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अपने को केमिस्ट्री के पोर्शन में जाना पड़ेगा। पहले मैं क्वेश्चन पढ़ता हूं कि आपके पास एक कप जल दे रखा है, एक कप की वैल्यू है वो 250 ग्राम ली गई है, उसमें कितना धन और कितना ऋण आवेश होगा। कई बार ये भी पूछ लेता है कि कुल आवेश कितना होगा। सर कुल आवेश तो जीरो होगा। क्यों होगा? क्योंकि जितना धनावेश उतना ही ऋणावेश, तो टोटल चार्ज क्या होगा? जीरो होगा। पानी में हाथ लगाने पे करंट लगता है क्या? नहीं लगता, यानी कि वो उस पर टोटल चार्ज कितना है? जीरो है। तो जीरो तो है, लेकिन अलग अलग तो वैल्यू इक्वल आएगी ना, तो ऋणावेश कितना और धनावेश कितना, वही बात अपने निकालने का प्रयास कर रहे हैं। ऋणावेश कितना है, ऋणावेश कैसे निकालें? सर ऋणावेश निकालने के लिए तो फॉर्मूला अपने पास Q is equals to N E है। E एक इलेक्ट्रॉन का आवेश है, N का मान पता चल जाए कि 250 ग्राम जल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, N का मान पता चल जाए तो अपन इस फॉर्मूले से निकाल पाएंगे। अब N का मान पता कैसे चलेगा? सर हाइड्रोजन H2O, जल का मतलब, जल का अणुसूत्र क्या होता है? H2O। तो H2O के एक अणु में 10 इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है, तो अब अपना प्रश्न आगे चल के हो गया कि अणु कितने हैं 250 ग्राम में। अच्छा, अणुओं के लिए एक आवोगाद्रो ने सिद्धांत दिया था, क्या? कि एक मोल में जो अणुओं की संख्या होती है वो छह पॉइंट जीरो दो तीन दस की पावर तेईस होती है, जिसे अपन आवोगाद्रो संख्या कहते हैं। तो अब अपना प्रश्न बदल के ये हो गया कि सर मोलों की संख्या कितनी आएगी। फिर मोलों की संख्या निकालने का फॉर्मूला आप लोगों ने केमिस्ट्री में पढ़ा है। मोलों की संख्या बराबर कुल द्रव्यमान बटा उसका अणुभार। तो टोटल द्रव्यमान आपको यहाँ पे 250 ग्राम दे रखा है और जल का जो अणुभार होता है एच टू ओ का वो 18 ग्राम होता है। तो 250 में जब आप 18 का भाग लगाओगे तो आपके पास किसकी संख्या आ जाएगी, मोलों की संख्या। अब अपना क्वेश्चन सॉल्व होना शुरू हो गया। जब मोलों की संख्या आ गई तो आप इसे आवोगाद्रो संख्या से जब गुणा करेंगे, मोलों की संख्या को आवोगाद्रो संख्या से गुणा करेंगे तो आपके पास अणुओं की संख्या आ जाएगी। जब आपके पास अणुओं की संख्या आ जाएगी, उस अणुओं की संख्या को प्रत्येक अणु में कितने इलेक्ट्रॉन थे, 10 इलेक्ट्रॉन थे, और अगर अणुओं की संख्या से मल्टीप्लाई कर दिया 10 को तो आपके पास किसकी संख्या आ जाएगी, इलेक्ट्रॉन की संख्या आ जाएगी। और यही निकालना था, इलेक्ट्रॉन की संख्या जब आपके पास आ जाएगी तो आप टोटल चार्ज निकाल सकते हैं। तो Q is equals to N E. तो फाइनली आपके पास वैल्यू आएगी वन पॉइंट थ्री थ्री दस की पावर सात कूलाम। इतना ही तो धनावेश और इतनी ही मात्रा में क्या आएगा, ऋणावेश होता है। तो ये आवेश का टॉपिक आपका 100% कंप्लीट है। मैं दावे के साथ कहता हूं कि आपकी बोर्ड परीक्षा में इससे बाहर कोई प्रश्न नहीं आएगा। अब बारी आती है अपने आज के प्रतियोगी सवाल की। एक बार आप इस क्वेश्चन पे जाने से पहले आप दोबारा इस वीडियो को अच्छे तरीके से समझ लें। जिस भी व्यक्ति विशेष ने इसका सही उत्तर देगा, पहले व्यक्ति को पेटीएम के माध्यम से कैश प्राइज दिया जाएगा। तो आज का सवाल है कि किसी धनावेशित गोले को इलेक्ट्रॉन देकर उदासीन किया जाता है, जिससे उसके द्रव्यमान में 9.1 गुणा दस की पावर माइनस बारह ग्राम की वृद्धि हो जाती है। गोले पर धनावेश की मात्रा कितनी थी, सीजीएस पद्धति में मान ज्ञात कीजिए। प्लीज़ हमारे इस चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और जल्दी से इस सवाल को सॉल्व करके हमें उत्तर बताइए। Thank you. Comment box में आप अपने पेटीएम नंबर भी लिखिएगा। धन्यवाद।